हेलो, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि php में function का यूज़ क्या होता है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि php में function का काम क्या होता है। यदि आपके प्रोग्राम में कोई ऐसा टास्क है जिसे आप बार-बार एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत होती है, तो आप उस टास्क के लिए प्रोग्राम में अलग-अलग जगह पर कोड को लिखने की बजाय एक function को क्रिएट कर सकते हैं और जब भी उसको उस टास्क को परफॉर्म करने की आवश्यकता होती है तो आप उस function को अलग-अलग जगह पर कॉल कर सकते हैं। ऐसा करने से आपका टाइम भी बचता है और कंप्यूटर की मेमोरी भी बचती है, साथ ही आपका प्रोग्राम भी शॉर्ट और रीडेबल बन जाता है। इसे कोड रीयूजेबिलिटी कहा जाता है क्योंकि आप एक ही कोड को अलग-अलग जगह पर प्रयोग कर सकते हैं। यदि मैं आपसे पूछे कि यदि किसी प्रोग्राम में इको या प्रिंट function की ज़रूरत कितनी बार पड़ती है, तो आप कहेंगे कि बहुत बार होती है। अब मान लीजिए कि यदि इन function का पूरा कोड आपको हर बार लिखना पड़े तो प्रोग्राम कितना बड़ा हो जाएगा और कोई भी सिंपल प्रोजेक्ट को पूरा करने में बहुत ही टाइम लग जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए प्रोग्राम में function का प्रयोग किया जाता है। तो इसलिए php में function को बनाया जाता है। इसके बाद php में दो तरह के function होते हैं, एक है user defined function और सेकंड है बिल्ट इन functions. यहाँ पे user defined function का सिंटैक्स है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा जाता है function, तो function ये एक कीवर्ड है, इसको लिखना पड़ता है। इसके बाद है function नेम, तो ये function नेम जो होता है इसको इकट्ठा लिखना पड़ता है, ये नहीं कि ये function अलग लिखा और नेम अलग लिखा, इसको एक साथ लिखेंगे। अगर हम इसको अलग करना चाहते हैं, जैसे हमें function दिखाई दे, इसके बाद यहाँ पे नेम, तो एन को हम यहाँ पे कैपिटल लेटर में कर सकते हैं या यहाँ पे अंडरस्कोर लगा सकते हैं, लेकिन इसको जो है एक साथ लिखा जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रैकेट ये लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे ये function क्रिएट होगा। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट इसको स्टार्ट करेंगे और इसके नीचे यहाँ पे लिखेंगे ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट और यहाँ पे लिखेंगे रिटर्न और इसके बाद करली ब्रैकेट को यहाँ पे क्लोज कर देंगे। तो ये इसका सिंटैक्स है। इसके बाद इसको आगे समझते हैं। इसके बाद ये जो पीछे हमने सिंटैक्स देखा है इसको यहाँ पे समझते हैं। ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे php को स्टार्ट किया हुआ है, ये देखो यहाँ पे php स्टार्ट की हुई है। function ये कीवर्ड है, इसको लिखना पड़ता है। इसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले, ये डिस्प्ले हमने function नेम लिखा। इसके बाद हम यहाँ पे राउंड ब्रैकेट ये लगाएंगे। ये लगाने के बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट इसको स्टार्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे स्टेटमेंट लिखेंगे echo this is PHP dot PHP version round bracket. इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन।
इको और यहाँ पे बैकवर्ड स्लैश और एन लिखेंगे। इसके बाद करली ब्रैकेट को बंद करेंगे। इसके बाद यहाँ पे फंक्शन नेम यहाँ पे डिस्प्ले लिखेंगे और इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रैकेट, इसके बाद सेमी कॉलन लगाएंगे और यहाँ पे ये php को बंद करेंगे। तो यहाँ पे इसको समझते हैं। ये देखो, ये जो फंक्शन है ये कीवर्ड है और ये जो हमने लिखा हुआ है डिस्प्ले ये फंक्शन नेम है और ये जो फंक्शन क्रिएट करेंगे यहाँ पे क्रिएट करेंगे। इसके बाद ये जो करली ब्रैकेट यहाँ से स्टार्ट की हुई है और यहाँ तक, इसको बोला जाता है फंक्शन बॉडी। और ये जो नीचे लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पे करली ब्रैकेट के नीचे लिखा हुआ है डिस्प्ले, इसको बोला जाएगा calling function. तो फंक्शन को php में हम प्रोग्राम के जरिए समझेंगे। तो यहाँ पे एक प्रोग्राम है, write a program to demonstrate the use of functions. तो इस प्रोग्राम को हम नोटपैड में समझेंगे। तो ये नोटपैड में हमने php का फंक्शन लिखा हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक टाइप HTML, इसके बाद HTML, इसके बाद बॉडी, इसके बाद हेडिंग स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद php को स्टार्ट किया हुआ है और यहाँ पे ये देखो डिफाइनिंग फंक्शन ये लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे फंक्शन, ये कीवर्ड लिखा हुआ है फंक्शन। इसके बाद यहाँ पे फंक्शन नेम दिया हुआ है, वो है गेट सम, ये फंक्शन नेम है। और यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है नम वन और नम टू, ये लिखा हुआ है। इसके बाद करली ब्रैकेट इसको ओपन किया हुआ है। इसके बाद लिखा हुआ है sum is equal to num one plus num two, यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया हुआ है। और फिर यहाँ पे लिखा हुआ है echo sum of two numbers num one and num two is, यहाँ पे लिखा हुआ है सम। सम लिखने के बाद यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट इसको बंद किया हुआ है। और यहाँ पे ये जो नीचे है calling function, इसमें लिखा हुआ है ये फंक्शन नेम गेट सम, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है राउंड ब्रैकेट में टेन ट्वेंटी। तो इनका हमें क्या चाहिए, सम चाहिए। इसके बाद ये php को बंद किया हुआ है, एच वन को बंद किया हुआ है, बॉडी को बंद किया हुआ है और इसके बाद HTML को बंद किया हुआ है। दो नंबर का यहाँ पे हमें सम चाहिए। सम किसका चाहिए, नम वन नम टू। ये देखो नम वन में टेन लिखा हुआ है, नम टू में ट्वेंटी लिखा हुआ है। इनका हमें क्या चाहिए, यहाँ पे सम चाहिए। तो इसको यहाँ पे हम करके देखते हैं। यहाँ पे पहले फाइल पे जाएंगे और इसको सेव करेंगे। सेव एज पे क्लिक किया, सी ड्राइव को ओपन किया। यहाँ पे ओपन करने के बाद बाम सिक्सटी फोर यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद डब्ल्यू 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 इस फोल्डर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद प्रोजेक्ट फोल्डर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फाइल का नेम देंगे, जी एच फाइल का नेम दिया। इसके बाद डॉट पी एच पी। इसके बाद इसको हम सेव कर देंगे। ये सेव कर दी।
सेव करने के बाद इसको मिनिमाइज मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पे बाम सर्वर, ये बाम सर्वर यहाँ पे ओपन हो गया और ये टास्क बार में आ गया है। यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोकल होस्ट यहाँ पे इसको ओपन करेंगे। ये लोकल होस्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे लिखेंगे लोकल होस्ट, इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद प्रोजेक्ट नेम लिखेंगे, प्रोजेक्ट नेम लिखा, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे, इसके बाद फाइल का नेम देंगे। फाइल का नेम हमने दिया था जी एच, इसके बाद डॉट पी एच पी ये लिखा। लिखने के बाद हम एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया sum of two numbers ten and twenty is thirty. तो ये सम होके यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे calling function में हमने ये देखो टेन लिखा था और ट्वेंटी लिखा था, तो इन दोनों का यहाँ पे सम होके थर्टी आ गया। अगर हम यहाँ पे calling function में यहाँ पे वैल्यू चेंज करेंगे तो यहाँ पे ये वैल्यू चेंज हो जाएगी। यहाँ पे सपोज करो हमें सम चाहिए हंड्रेड, ये देखो हंड्रेड किया और ट्वेंटी, इनका सम चाहिए। तो ये देखो जब हम इसको सेव करेंगे और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो इन दोनों का सम यहाँ पे होके आ जाएगा। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे गए, सेव पे गए, सेव पे जाने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये देखो यहाँ पे वैल्यू चेंज हो जाएगी। ये देखो इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया sum of two numbers hundred and twenty is one twenty. तो जैसे जैसे हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करते जाएंगे वैसे वैसे यहाँ पे सम होके आता जाएगा। तो इस तरह से php में function काम करता है। तो इस वीडियो में हमने function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।